सुप्रभाद दोस्तों एक खुबसुरत सुभा आप देख सकते हैं कितना आलिशान नजारा देखने को हमें मिल रहा है तो यहां चने हमने लगाये थे आगे वीडियो में आप सबने देखे होंगे वो खतम हो चुके है यह एक पूराना कुआ है इसका इस्तमाल पानी देने क किरे किया करता था पहले लेकिन फिलाल भी कोई इसका यूस नहीं हो रहा है तो यह देखिए कुछ नजारा भी बहुत खुबसूरत सुभा के साड़े छे बज़े हुए है यहां यह ममी जी मिर्च चुनती हुए तो यह देखिए पूरा खेत पक चुका है यह लास्ट बार हम इसको उतारेंगे उसके बाद इसको निकालके खेत साप कर देंगे तो आप देख सकते हैं लास्ट बार मिर्च को उतारने के लिए पूरा खेत पक चुका है तो अल्मोस्ट यह फिनिश होने वाला है मिर्च का फसल इसके बाद इस खेत को जोद कर ऐसे ही छोड़ दिया जाएगा तो आप देख सकते हैं लास्ट वाले मिर्ची जो होती है आखरी फसल वह छोटी मिर्च हमें देखने को मिलती है यह वेराइटी सान्या है और अल्मोस्ट आप देख सकते हैं पूरा खेत पक चुका है और इसकी प्राइज अभी मार्केट में बढ़ गई है और ड प्रावराष्ट में राजकोट गॉंडल के एरिया में ज्यादा तर पाई जाती है दूसरी राज्ये में विवाई जाती होगी लेकिन फिलाल यहां हमारे इसतार में इसे ज्यादा लगाया जाता है बारिस के मौसम में और बहुत अच्छा इसमें उत्पादन भी मिलता है और किसान को प्रोफिट भी बहुत तर मिल जाता है इसके अंदर से तो आप देख सकते हैं इसका रंग और कलर तो यह देखिए हमने चून के यहां पर ठेर लगा दिया है तो इस प्रकार इखठा किया जाता है मीच को उसके बाद इसको सुखाने के लिए इसको फेला दिया जाएगा देखिए कलर देखिया आप कितनी कलर क्वालेटी सूपर है आप देख पा रहे होंगे बहुत ही खुबसूरत मीर्ज दोस्तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारी चनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजेगा और हो सके तो आप वीडियो सेर भी कर सकते हैं तो यह देखिए तो दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सब ठीक रहे ऐसी है दूआ तो जय जवाँ जय किसान